हेलो बच्चों, मैं हरीश मठपाल आप सभी का स्वागत करता हूं अपने Gyansagar Mathpal चैनल में। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लेके आए हैं exercise 5.2। तो बच्चों, हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें एक फर्स्ट क्वेश्चन में हमें कुछ पार्ट्स दिए हुए हैं जिसमें फिल इन द ब्लैंक हमें निकालने हैं, जिसमें फिल इन द ब्लैंक्स में कुछ एन है, कुछ ए है, कहीं पे डी है, कहीं ए एन है, तो इन सबको हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो इसमें टोटल जो पार्ट्स हैं वो 5 हैं। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन में 5 पार्ट्स हैं, तो एक एक करके सॉल्व करते हैं हम लोग इनको। सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन का पहला पार्ट देखते हैं। तो बच्चों, हमें a इक्वल टू सेवन दिया है। ए का मतलब है बच्चों, किसी भी सीरीज में जो पहला नंबर है, फर्स्ट जो टर्म है वो ए है। तो हमें a इक्वल टू सेवन दिया है और d जो है सभी नंबर्स के बीच में जो डिफरेंस है वो कॉमन है और वो d इक्वल टू थ्री हमें दिया है। और जो सीरीज है बच्चों, उसमें जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स है, वो टोटल संख्याएं जो हैं वो 8 हैं। अब हमें ए एन मतलब आठवें नंबर पे जो टर्म्स आएगा, आठवें नंबर की जो संख्या है वो हमें फाइंड करना है। तो बच्चों, हम ए एन का फॉर्मूला लगाएंगे। तो 5.2 में एक ही फॉर्मूला अप्लाई होगा। किसी भी नंबर पे अगर हमें कोई टर्म्स निकालना है तो A N equal to A first term plus N minus one D. तो बच्चों, इस फॉर्मूले में जितने भी वेरिएबल्स दिए हैं, अगर उनमें से कोई एक मिसिंग है तो हम इस फॉर्मूले से उसे आसानी से निकाल सकते हैं। तो बच्चों, जैसे हम पहला पार्ट देखें तो हमें ए सेवन दिया है, तो हमने ए को हटा के उसकी जगह सेवन लिख दिया। उसी प्रकार से एन की जगह हमने 8 लिखा और डी भी हमें 3 दिया हुआ है। तो इस प्रकार से आठवें नंबर पे कौन सी संख्या आएगी वो आसानी से हम निकाल सकते हैं। तो बच्चों, 8 में से 1 माइनस गया 7, फिर 7 की मल्टीप्लाई 3 में करेंगे तो 21, और 21 में जब हम 7 ऐड करेंगे बच्चों तो ये हमारा 28 आएगा। तो इस प्रकार से एपी सीरीज में आठवें नंबर पे जो संख्या आएगी वो है 28। तो ऐसे ही बच्चों हम इसका दूसरा पार्ट देखते हैं। तो बच्चों, दूसरे पार्ट में हमें पहला जो टर्म है वो इक्वल टू माइनस एटीन दिया है और सीरीज में जो नंबर ऑफ टर्म्स हैं वो 10 है और लास्ट का जो टर्म है वो 0 है। तो इसका मतलब 10वें नंबर पे जो संख्या है वो शून्य है, 0। तो बच्चों, हम ए एन का फॉर्मूला लगाएंगे।
तो जो जो चीज़ें हमें दे रखी हैं उनको उनकी जगह रख देंगे हम लोग। ए एन हमें कितना दिया है? ज़ीरो, तो ए एन को हटा के हमने ज़ीरो लिखा। ए हमें कितना दिया है? माइनस एटीन, तो ए को हटा के माइनस एटीन, और एन हमारा टेन है और डी हमें निकालना है, तो डी मिसिंग है, पूरे फॉर्मूले में एक ही वेरिएबल मिसिंग है तो निकल जाएगा। अब बच्चों हम क्या करेंगे, टेन में से वन माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा नाइन डी। अब हम इसको कैलकुलेट करेंगे बच्चों तो ये माइनस एटीन इधर आ जाएगा लेफ्ट में, जो प्लस का एटीन हो जाएगा। तो इस प्रकार से जब हम एटीन को नाइन से डिवाइड करेंगे बच्चों तो d इक्वल टू हमारा टू निकल के आएगा। अब d हमारा इक्वल टू टू निकल गया और यही हमें निकालना था। तो बच्चों ऐसे ही हम इसका तीसरा पार्ट देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का। हमें d गिवन है, n गिवन है और ए एन भी हमें दिया हुआ है। तो बच्चों हमें यहाँ पे जो फर्स्ट जो टर्म है ए, वो हमें निकालना है। तो ए जो है ए एन के फॉर्मूले में होता है। तो पहले हमने क्या किया, ए एन का फॉर्मूला लिखा। फिर बच्चों हमने क्या किया, ए एन को हटा के उसकी जगह माइनस फाइव रखा और ए हमें निकालना है तो ए को ऐसे ही रखा, एन हमें गिवन है तो एन को हटा के एटीन रखा और डी भी हमें दिया हुआ है माइनस थ्री। अब हम क्या करेंगे बच्चों, एटीन में से वन माइनस करेंगे तो ये आएगा सेवनटीन। फिर ये जो सेवनटीन है इसकी मल्टीप्लाई माइनस थ्री से होगा बच्चों, तो ये हमारा निकलेगा माइनस फिफ्टी वन। फिर फिफ्टी वन जो माइनस है उसको उधर ले जाएंगे नंबर के साथ, तो ये हो जाएगा minus five plus fifty one equal to A. और बच्चों जब हम फिफ्टी वन में फाइव माइनस करेंगे तो ए की वैल्यू निकल के आ जाएगी। ऐसे ही हम इसका फोर्थ वाला पार्ट देखते हैं। फोर्थ वाला पार्ट है a equal to minus eighteen point nine, D हमें दिया है टू पॉइंट फाइव और जो ए एन है लास्ट का जो टर्म है वो हमें दिया है थ्री पॉइंट सिक्स। तो बच्चों ए एन हमें गिवन है तो ए एन का फॉर्मूला हमने लगाया और ए एन को हटा के उसकी जगह हमने लिख दिया थ्री पॉइंट सिक्स। फिर ए हमारा कितना है माइनस एटीन पॉइंट नाइन, फिर एन माइनस वन ऐसे ही रहेगा क्योंकि एन हमें निकालना है और डी हमें गिवन है टू पॉइंट फाइव। अब बच्चों हम माइनस एटीन पॉइंट नाइन को लेफ्ट में लेके आएंगे तो ये प्लस का एटीन पॉइंट नाइन हो जाएगा और बाकी हम n minus one two point five को ऐसे ही उतारेंगे। उसके बाद जब हम थ्री पॉइंट सिक्स में एटीन पॉइंट नाइन प्लस करेंगे बच्चों तो ये हमारा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव आ जाएगा और ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव को हम डिवाइड कर देंगे टू पॉइंट फाइव से। तो डिवाइड करके बच्चों हमारा जो निकल के आएगा वो है नाइन। फिर माइनस वन राइट में जाके प्लस का हो जाएगा और इस प्रकार से n की वैल्यू हमारा टेन निकल के आएगा और n ten निकलेगा। फिर बच्चों ऐसे ही हम इसका फिफ्थ वाला पार्ट देखते हैं। फिफ्थ वाले पार्ट में हमें फ़र्स्ट टर्म दिया है, कॉमन डिफरेंस ज़ीरो दिया है और नंबर ऑफ़ टर्म्स जो सीरीज़ है उसमें जो टोटल नंबरों की संख्या है वो 105 है। तो बच्चों एक एपी सीरीज़ है जिसमें टोटल जो संख्याएँ हैं वो 105 है, 105। तो हमने ए एन का फॉर्मूला अप्लाई किया, ए एन को हटा के हमने, तो बच्चों ए एन हमें निकालना है, ए को हटा के हमने 3.5 लिखा और एन हमारा 105 है और डी हमें ज़ीरो दिया है। तो बच्चों जब हम ज़ीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो ए एन हमारा यहाँ निकल के जो आएगा वो 3.5 है। इसी प्रकार से अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू को। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमें दो पार्ट्स दे रखे हैं जिसमें हमें बताना है कि फर्स्ट क्वेश्चन के नीचे ऑप्शन दे रखे हैं जो आंसर आपको बताना है कि इन चार में से कौन सा आंसर है। ठीक है, ऐसे ही सेकंड पार्ट है। तो पहले हम सॉल्व करेंगे, फिर हम देखेंगे कि चारों में कहाँ पे मैच हो रहा है हमारा आंसर। तो पहला पार्ट अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर टू का, तो पहले पार्ट्स में हमें एक एपी सीरीज है जिसमें हमें बताना है कि इस एपी सीरीज में थर्टी नंबर पे कौन सा टर्म आएगा। तो हमें ए थर्टी निकालना है, हमें जो है थर्टी टर्म हमें फाइंड करना है। तो बच्चों पहला जो है नंबर ए टेन है और जब हम दूसरे नंबर में से पहला नंबर माइनस करेंगे सेवन माइनस टेन, तो इक्वल टू माइनस थ्री जो आएगा वो डी है। और टोटल इस जो हमें निकालना है, हमें बताना है कि इस एपी सीरीज में थर्टी नंबर पे कौन सा टर्म आएगा। तो हमें यहाँ पे एन जो है वो थर्टी गिवन है। अब हम ए एन का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे जो है A N equal to A plus N minus one bracket बंद और डी। अब बच्चों हमें ए गिवन है टेन, तो ए को हटा के हमने टेन लिखा, एन हमारा थर्टी है और डी हमारा यहाँ पे माइनस थ्री है। अब थर्टी में से वन माइनस करेंगे बच्चों तो ये आ जाएगा ten plus twenty nine multiply minus three. जब बच्चों हम ट्वेंटी नाइन की मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो ये निकल के आएगा equal to ten plus minus eighty seven. फिर उसके बाद बच्चों जब हम टेन में से माइनस एट्टी सेवन करेंगे तो ये हमारा माइनस सेवेंटी सेवन आएगा। अगर हम देखें जो ऑब्जेक्टिव ऑप्शन हमें दे रखे हैं उसमें जो ऑप्शनल हमारा आंसर है वो है हमारा आंसर सी है, क्योंकि सी में आंसर माइनस सेवेंटी सेवन दिया है।
बच्चों, ऐसे ही क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट हम देखेंगे, जिसमें एक एपी सीरीज हमें दे रखी है, जिसमें इलेवेंथ टर्म जो है हमें फाइंड करना है। सबसे पहले हम ए निकालेंगे। ए का मतलब है फ़र्स्ट टर्म, तो यहाँ पे फ़र्स्ट टर्म क्या है, माइनस थ्री। बच्चों डी कैसे निकालते हैं, सेकंड नंबर में से फ़र्स्ट नंबर माइनस कर दो, तो सेकंड नंबर हमारा है माइनस वन बाई टू और फ़र्स्ट नंबर है माइनस थ्री। फिर ये माइनस और माइनस जो है यहाँ पे प्लस थ्री हो जाएगा। जब हम minus one by two plus three को सॉल्व करेंगे एलसीएम लेके, तो बच्चों डी हमारा जो आएगा, हमने क्या किया, हमने नीचे एलसीएम टू ले लिया, ठीक है, तो ऊपर माइनस वन प्लस सिक्स आया, तो ये डी हमारा जो निकल के आएगा पूरा सॉल्व करके बच्चों, तो वो डी हमारा आएगा equal to five upon two. तो ए और डी हमने निकाल लिया। अब हमें एलेवेंथ टर्म हमें फाइंड करना है, तो ए एन का फॉर्मूला हमने अप्लाई किया। कोई भी नंबर का टर्म अगर हमें निकालना है तो हम ए एन का फॉर्मूला लगाएंगे। बच्चों हमने ए की जगह हटा के उसकी जगह माइनस थ्री रखा और एन हमें जो है एलेवेंथ है, क्योंकि हमें इलेवन नंबर टर्म निकालना है। फिर इसमें इलेवन में माइनस वन किया तो टेन आया, और जब बच्चों हमने टेन को टू से डिवाइड किया तो ये हमारा फाइव आया, और फाइव की मल्टीप्लाई फाइव में करेंगे तो ये minus three plus twenty five आएगा, और इसको सॉल्व करके बच्चों ये ट्वेंटी टू आएगा। तो इस तरीके से हमें क्वेश्चन नंबर टू के जो दो पार्ट्स हैं वो सॉल्व करने हैं।